देखिए फ्रेंड्स, मैंने अभी अभी अपने बालों में अपनी नेचुरल डाई का इस्तेमाल किया है। रिज़ल्ट आप देखिए। आप भी अगर ऐसा रिज़ल्ट चाहते हो, अपने बालों को नेचुरल तरीके से काला करना चाहते हो तो आज की वीडियो आपके लिए है। कई लोग अपने बालों में केमिकल वाली डाई का इस्तेमाल नहीं करना चाहते और mehandi के रेड कलर से भी परेशान है, उनको mehandi का रेड कलर भी नहीं चाहिए। उन लोगों के लिए indigo बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। indigo हमारे बालों को नेचुरल तरीके से ब्लैक करती है। indigo काली mehandi नहीं है, indigo नील की पत्तियों से तैयार पाउडर है, जिसका रंग ना अगर हम उसको घोलते हैं तो ब्लू कलर का होता है, यानी कि नीले रंग का होता है। जब mehandi का रेड कलर और indigo का ब्लू कलर आपस में मिल जाते हैं तो वो डार्क ब्राउन शेड में आ जाते हैं, जो देखने में काले ही लगते हैं और बिल्कुल नेचुरल लगते हैं। देखने में ऐसा नहीं लगेगा कि आपने अपने बालों में एक्स्ट्रा कलर कर रखा है, ऐसा लगेगा कि आपके नेचुरल बाल ब्लैक ही हैं। कई लोग कमेंट करके मुझसे पूछते भी हैं कि indigo लगाने से कहीं उनके बाल ड्राई तो नहीं हो जाएंगे, उनके बाल टूटेंगे झड़ेंगे तो नहीं, उनके बाल ख़राब तो नहीं हो जाएंगे, कहीं उनके बालों में ब्लू कलर तो नहीं आ जाएगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपको आज मैं indigo का घोल तैयार करने के लिए एक ऐसा मेथड बताऊंगी जिससे आपके बाल नेचुरल ब्लैक होंगे, आपके बाल बिल्कुल भी ड्राई नहीं होंगे और ये आपके बालों की ग्रोथ को इम्प्रूव करने में भी आपकी हेल्प करेगा। हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग खुश होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताएं कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। तो देरी किए बिना चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने अभी अभी mehandi लगाई है। mehandi लगाने से मेरे बालों में ऐसा कलर आया है। अगर आपको ऐसा रेड कलर नहीं चाहिए, आपको ऐसा ब्लैक कलर चाहिए, तो मैं जैसे आपको indigo का घोल तैयार करने के लिए बोल रही हूँ, आप सेम वैसे करना, तभी आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो चलिए मेरे साथ indigo का घोल तैयार करने के लिए आज हम एक ऐसा हर्बल पानी बनाएंगे जिसका इस्तेमाल करने से आपके बाल काले तो होंगे ही, इसके साथ साथ आपके बाल स्मूथ और शाइनी भी हो जाएंगे। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें मैं ऐड करूंगी एक गिलास पानी। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच चाय पत्ती। चाय पत्ती में कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ये हमारे बालों को काला करने के लिए बहुत अच्छी होती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर भी हमारे बालों में शाइन लाएगा, हमारे बालों को काला रंग देने में हमारी हेल्प करेगा।
अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कलौंजी। जब हमारी उम्र बढ़ती है, बालों के जो फॉलिकल्स होते हैं उनमें मेलानिन नामक कलर सेल्स ख़त्म होने लगते हैं, इसी वजह से हमारे बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं। कलौंजी मेलानिन की कमी को पूरा करता है और हमारे बालों के नेचुरल कलर को बनाए रखता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना हमारे बालों को मजबूती देगा, हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में हमारी हेल्प करने वाला है और हमारे बालों को स्मूथ बनाने में हमारी हेल्प करेगा। लास्ट में हम ऐड कर रहे हैं एक चम्मच जटामासी, यानी कि बाल छड़। बाल छड़ को मैंने पीस लिया है, इसका मैंने पाउडर बना लिया है। ये जड़ी बूटी हमारे बालों को काला रखने में हमारी हेल्प करती है, बालों को मजबूती देती है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में हमारी हेल्प करती है, हमारे बालों का झड़ना टूटना रोकती है, बालों को शाइनी बनाती है। जिन लोगों के बाल छोटी उम्र में सफ़ेद हो रहे हैं, अगर वो जटामासी का इस्तेमाल करेंगे तो उनके बालों का सफ़ेद होना वहीं रुक जाएगा। अब हम इन सभी चीज़ों को ना 10 से 15 मिनट अच्छे तरीके से लो फ्लेम पे उबाल लेंगे और उसके बाद हम इसको छान लेंगे। अब हम indigo का घोल तैयार करेंगे। मैं indigo के 4 से 5 चम्मच ले रही हूँ क्योंकि मैंने जड़ों जड़ों में ही लगानी है। लेकिन अगर आपने अपने पूरे बालों में indigo का इस्तेमाल करना है तब आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा दें, ठीक है। अब हम इस हर्बल पानी से इस indigo का घोल तैयार करेंगे। पानी को हमने गर्म करना है, ठंडा पानी बिल्कुल मत डालना, नहीं तो indigo अपना कलर बिल्कुल नहीं देगी, ठीक है। indigo का घोल आपने गाढ़ा तैयार करना है, पतला तैयार मत करना, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा टपकता है, परेशान हो जाओगे आप। अब इस घोल को हमने 15 मिनट ऐसे ढककर छोड़ देना है, उसके बाद हम इसको लगाएंगे, ठीक है। indigo को घोले 15 मिनट हो गए हैं, आप इसका कलर देखिए कितना ब्लैक हो गया है। अब ये indigo बालों में लगाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। फ्रेंड्स, indigo लगाते समय आपको 2 से 3 बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपने mehandi लगाए बिना indigo का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि indigo अपना अकेला कलर नहीं देगी, ये mehandi के कलर के साथ मिलकर ही ब्लैक कलर देती है, ठीक है। और दूसरा, आपने mehandi लगाकर बालों को शैम्पू नहीं करना, ना ऑयल करना है, डायरेक्ट ही अपने बालों में indigo का इस्तेमाल करना है, तभी ये आपके बालों में कलर देगी और आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और तीसरा, जब आप indigo को वॉश करोगे तब भी आपने अपने बालों में शैम्पू नहीं करना। आपने एक दिन छोड़ के पहले ऑयलिंग करनी है, फिर शैम्पू करना है। जब आप शैम्पू करोगे तब आपके बालों से थोड़ा सा ब्लैक कलर निकलेगा। आप टेंशन मत लेना कि ये तो निकल गया, ये निकला नहीं है। जो एक्स्ट्रा आपकी स्किन के ऊपर लगा है या एक्स्ट्रा आपके बालों में लगा है ना, वो ही निकलेगा।
आप लोगों का एक क्वेश्चन ये भी होता है कि हमने जिस दिन mehandi का इस्तेमाल किया है क्या उसी दिन हम indigo लगाएं, दूसरे दिन लगा सकते हैं? हाँ जी, बिल्कुल लगा सकते हो, लेकिन शैम्पू नहीं करना बालों में। मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ, नहीं तो indigo आपको बिल्कुल कलर नहीं देगी। फ्रेंड्स, मैंने अपने पूरे बालों में indigo को लगा लिया है। अब इसको मैं डेढ़ से दो घंटा ऐसे ही लगा छोड़ दूंगी। उसके बाद मैं वॉश करके अपने बालों में आपको फाइनल रिजल्ट दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने बालों को वॉश कर लिया है। आप बालों को देख सकते हो कितना अच्छा काला रंग आया है। तो आप भी इस मेथड से अपनी indigo का घोल तैयार करें और पाएँ hundred percent natural black hair. तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।